नमस्कार, मैं हूं दिबांजलि मोइत्रा। दुनिया भर में लॉकडाउन के बीच मुस्लिमों के लिए सबसे पवित्र महीना रमजान शुरू होने वाला है। मुस्लिमों के लिए ये महीना सबसे पाक होता है और वो तीस दिनों का रोजा यानी व्रत रखते हैं। रमजान की तैयारियां दुनिया के सबसे बड़े मुस्लिम आबादी वाले देश इंडोनेशिया में भी शुरू हो गई। इन तैयारियों के बीच इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में covid नाइनटीन के मद्देनजर लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया। जकार्ता के गवर्नर एनीस बसवेदान ने बताया कि गुरुवार यानी तेईस अप्रैल को खत्म होने वाली सामाजिक पाबंदियों को आगे बढ़ा दिया गया है। अब ये पाबंदियां बाईस मई तक के लिए बढ़ा दी गई हैं। जकार्ता के गवर्नर बसवेदान ने बुधवार देर रात एक संवाददाता सम्मेलन में मुस्लिमों से कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए रमजान के दौरान मस्जिद से संबंधित गतिविधियों को स्थगित करने का अनुरोध किया।
Pemprov D K I Jakarta dengan mendengar pandangan para ahli di bidang penyakit menular dan juga diskusi yang dilakukan oleh Dinas Kesehatan, maka kami memutuskan untuk memperpanjang pelaksanaan P S B B, diperpanjang dua puluh delapan hari, artinya periode kedua P S B B ini mulai tanggal dua puluh empat April sampai dengan dua puluh dua Mei dua ribu dua puluh. Dan
बता दें कि इस्लाम के पवित्र महीने रमजान की शुरुआत चांद दिखाई देने के बाद शुक्रवार से हो सकती है, यानी पहला रोजा शनिवार को रखा जाएगा। गौरतलब है कि इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो ने पिछले महीने ये बात मानी थी कि सरकार ने दहशत को रोकने के लिए कोरोना वायरस फैलने की जानकारी को छिपाने का फैसला लिया, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों में देरी और कम संख्या में जांच होने से इस वायरस के फैलने का डर पैदा हो गया। जकार्ता के गवर्नर एनीस बसवेदान इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो के राजनीतिक प्रतिद्वंदी हैं और उन्होंने इस वायरस के केंद्र बने जकार्ता में सख्त पाबंदियां लागू करने की मांग की है। गौरतलब है कि इंडोनेशिया में कोविड नाइनटीन के सात हज़ार पाँच सौ से ज्यादा मामले सामने आए और करीब छह सौ पचास लोगों की मौत हो चुकी है। अगर राजधानी जकार्ता की बात करें तो यहाँ तीन हज़ार तीन सौ से ज्यादा मामलों की पुष्टि हो चुकी है, जबकि तीन सौ से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है।